शाजहापूर के गड़िया रंगीन में एक बार फिर सामने आई पुलिस की मनमानी तहरीड देने के चार दिन बाद भी कारवाई नहीं कर रही पुलिस पीड़ित किसान परिशान पीड़ितों ने आला धिकारियों से लगाई नयाय की गुहार बता दें कि शाजहापूर के गड़िया रंगीन थाना चेतर के ओमेंदर पुतर रभी पिरकाश रामकुमार पुतर ननकू सिंग ने 23 मार्श को थाना 10 को नामजद तहरीड देकर शिकायत की थी कि 22 मार्श की रात को ग्राम पंचायत रपडिया के राजीव पुतर नत्तू बालिश्टर वाशेरा पुतरगड रामपाल बड़े पुतर ननकू कप्तान बादाम करतार पुतरगड इंडरपाल आधी लोगों ने पीडितों के खेत में पड़ी चारपाईबा बिसर में आग लगा कर उन पर जानलिबा हमला किया है लेकिन पुलिस ने तहरीर देने के चार दिन बीच जाने के बाद भी आज तक कोई करवाई नहीं की पीडितों ने बताया कि आरोपी उनके खेत में आए दिन गायों को छोड़ देते थे जिससे किसानों की फसल में काफी नुकसान होता था गायों से अपने खेत को बचाने के लिए पीडित किसान हर रोज रात को अपने खेत की रगबाली करते थे पीडित किसानों का आरोप है कि 22 मार्च की रात को आरोपियों ने खेत में पड़ी पीडित किसानों की चारपाई बाबिस्तर में आग लगा दी इसके साथ ही पीडित किसानों से मार पीड दी की वहीं आरोपी ये भी है कि आरोपी राजीब ने पीडित किसानों को जान से मारने की नियस से फायर करना चाहा तो पीडित किसान जैसे तैसे अपनी जान बचा कर वहाँ से भाग गGreg पीडित किसानों ने इस मामले की सूशना 23 मार्च को गड़िया रंगीन पुलिस को दिया लेकिन गड़िया रंगीन पुलिस ने अपनी मनमानी और हट धर्मिता के चलते आज तक कोई करवाही नहीं की जिसी नाराज गरामिलों ने आज इखटा होकर आला दिकारियों से करवाही कर नयाय करने की माम की है गाई ने समस्या है? कैसी गाईं की समस्या है? गाई लईंके फ्चितम छोड़ देता है, यह लाइ डाड़ी गाई बंदी हुई या छुटी हुई? बंदी हुई आई किन किन लोगों की है? राजीप, पुत्र नत्थू, बालेश्टर, बादाम, पुत्र रामपाल और कितने लोग हैं? बड़े पुत्र नन्नुकू, कर्तान, बादाम, कर्तार, पुत्र इंदरपाल पुत्र गड़ इंदरपाल आज यहारा खेत पर चारपाई पढ़ी थी कौन सेला पर ? रापड़ बादाम ही ए खटिया वागी लगा दि यहारे तुमने की सिकायथ गी पहल कि वाधाल प्यार गी gi guys करने बाद पुलिस की aring का रवाई की के क्या का रवाई की का रवाई की लोगों के दिया किदने दिन हो गए चार पांदर हो गए चार पांदर दिन तक अभी कोई कारवाई नहीं की कोई कारवाई नहीं की